हाँ बताओ। तो <clears throat> हम्म, बताओ इसमें क्या डाउट है?
सर इसमें भी लाइक वैसे वेरिएंस ऑफ वाई पूछा है और वाई दे रखा है एक्स वन से लेके एक्स एन तक जा रहा है जहाँ एन पॉइसो है।
हम्म। So x one x two normal है, mean two variance three, n Poisson है, मीन फोर, इंडिपेंडेंट है, वाई एक्स वन डायरेक्शन है। अगर n more than equal to one है and y n more than equal to one है, अच्छा अच्छा, ओ मतलब वाई की दो वैल्यू है तो देखना पड़ेगा।
जब एन ज़ीरो होने पे वाई ज़ीरो हो जा रहा है बाकी। Yes sir.
सो वाई है एक्स वन से एक्स एन तक, अगर एन तुम्हारा more than equal to one है और ये ज़ीरो है,
Greater than equal to one है। हाँ। अदरवाइज
एन ज़ीरो है, तो बताओ वाई का वेरिएंस कितना होगा। तो इसके लिए यहाँ दो सिस्टम है। तो एक्साइज क्या है तुम्हारा, बाइनोमी नॉर्मल है, n Poison है, तो जीरो तो जीरो ही हो जाएगा।
yes sir.
तो उससे क्या फॉर्मूला आता है वेरिएंस का? जो पीछे फॉर्मूला लिखा था उससे अगर ई, अगर मैं ऐसा लिखता variance of x one plus x two plus x n, तो कितना आता? ये फॉर्मूला याद है? सो अभी तुमने ये निकाला था E of x one x two x n का, ये कितना आया था? E x one into E N, यही आया था ना?
Yes sir. E of x.
और ये अगर मैं ये निकालता x one x two x n है ना, कोई बात नहीं, तो अगर मैं ये निकालता यहाँ से कि स्क्वायर,
हाँ इसका होल स्क्वायर चाहिए होगा ना अब तो।
ये कितना आएगा?
सर यहाँ होल स्क्वायर नहीं चाहिए होगा।
नहीं वैसे तो होल स्क्वायर चाहिए होगा, लेकिन हम अगर ऐसे ब्रेक कर दूं इसको, variance of x one and so on, okay variance of x n, यहाँ एन खुद रैंडम वेरिएबल है,
हम्म जैसे टूट सकता है मेरे को।
तो क्या बनेगा इसका फॉर्मूला क्या है?
Expectation of x one square minus expectation of x one का होल स्क्वायर।
हम्म
अच्छा मैं फिर expectation of x one square को भी कंडीशनल बना के करूँ कि कैसे?
हाँ हाँ वही था, एक साथ कर लेंगे। तो अभी के लिए एन खुद रैंडम वेरिएबल है ना, यहाँ पे ये है, तो यहाँ पे जैसे ओपन करेंगे, सो ई ऑफ फिर ये सम नहीं आएगा, फिर तो स्क्वायर स्क्वायर आता रहेगा, x one square x two square x n square. नहीं, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला भी है तो इसको छोड़ो, इसका एक फॉर्मूला हमने डिराइव किया था उस दिन। ओ हाँ याद है ना। सो, याद है ये वेरिएंस ऑफ वाई को हम क्या लिख सकते हैं, E of variance of Y given X, ये लगाओ, variance of expectation of Y given X, ये वाला लगाओ।
expectation variance. हाँ, variance
तो यहाँ आएगा, ये वाई है मेरा।
हाँ।
सो, अभी variance of expectation of x one से x n given n
Yes sir.
plus expectation of variance of x one x two x n given n. अब करो सॉल्व। तो जो पहला टर्म होगा वो तो अभी निकाला था हमने, इसका वैल्यू निकाला था ना, ये क्या आएगा E of x one into E n.
हाँ, expectation of N हाँ।
तो ई एक्स वन तो कांस्टेंट आ जाता है, तो ई एक्स वन बाहर आएगा क्या बन के, ई वन के ई एक्स वन के स्क्वायर बन के आएगा आपका।
स्क्वायर बन जाएगा।
और ई एन, तो ई एन Sorry E N नहीं बचेगा, क्या बचेगा, वेरिएंस बचेगा ना, variance of n, variance of n बचेगा, क्योंकि E x one plus E x two plus E x three E x n, और x, X size I I D है, तो n time E x one, E x one बाहर आ गया तो एन बच गया इनसाइड, तो ये हो गया Variance of n plus, अब अगले वाले टर्म पे, ये तो पहला टर्म लिखा मैंने, यही दूसरा टर्म देखो, अब यहाँ ऐड करोगे सिमिलर है, variance x one plus variance x two, ये इंडिपेंडेंट है तो कोवेरियंस जीरो हो चुका है, तो एन टाइम, हाँ, फिर variance of x one n time है तो वेरिएंस कांस्टेंट बाहर आ गया, so variance of x one आ गया, अब बचा ई ऑफ,
का variance. Variance of E N बचेगा ना। एन। अच्छा हाँ, N time. या yes sir. Yes sir. अच्छा, N times variance. N.
ये लो, अब तुम्हें पता ही होगा एक्स वन और एन के बारे में।
ये ये सर अब हो जाएगा। सर ये सब मैं सोच नहीं पा रहा हूँ, टेस्ट दे रहा था।
हम्म, तो प्रैक्टिस करके आएगा। अभी तुम, इसका मतलब तुम्हारी प्रैक्टिस उतनी स्ट्रांग हुई नहीं है अभी। देखो लेवल इतना है कि तुम कभी, मतलब क्वेश्चन ऐसे ऐसे लेवल के भी हैं जो आज से पचास साल बाद भी नहीं कर पाओगे या मैं भी नहीं कर पाऊंगा, तो वो कोई दिक्कत नहीं है, धीरे धीरे लेवल अचीव करेंगे, है ना, वो ऐसा है। तो प्रैक्टिस करते रहोगे तो नए नए क्वेश्चंस मिलते रहेंगे। लेवल मतलब जैसे अभी तुम बीएससी लेवल पे हो, एमएससी लेवल की बुक है, पीएचडी लेवल की बुक है, रिसर्च लेवल की बुक्स हैं, तो वैसे लेवल है। तो ऐसा नहीं कि एक बार तुमने पढ़ लिया तुम्हें सब आ गया, वो समय के साथ आता जाएगा, है ना। ये चीज़ें बहुत सारी चीज़ें हैं जो प्रोफेसर है उनको भी नहीं आता, इवन जो आई आई टीज़ में प्रोफेसर हैं उनको भी नहीं आता। तो कोई लिमिटेशन नहीं है ना क्वेश्चन के लेवल की। तो ऐसा तो है नहीं कि एक टाइम बाद हमारा वो लेवल हो जाएगा कि हम दुनिया भर के क्वेश्चन कर देंगे, ऐसा कभी नहीं होगा। ये है, तो कोई दिक्कत नहीं है, वो तुम सॉल्व करते रहोगे। लर्निंग एक प्रोसेस है, कभी परफेक्शन नहीं आएगी। बस यही तुम्हारे हाथ में है कि कोशिश करते रहो, करते रहो। बस ये बिलीव रखो जितना तुम्हें आता है उतना काफ़ी है एग्जाम निकालने के लिए। एग्जाम निकालने के लिए कोई परफेक्शन नहीं चाहिए, है ना। एग्जाम निकालने के लिए हमें एग्जाम के लेवल तक पहुंचना होता है, बस ये है, ठीक है। और हंड्रेड परसेंट आने की जरूरत नहीं है।
सर
हम्म,
सर और एक चीज़ पूछना था।
हाँ हाँ हाँ।
जैसे।